Hello students, IIT JEE maths academy में आपका स्वागत है। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस करिए to get the more update. इस चैनल पे आपको मिलेगा JEE Main और jee advanced के जो प्रीवियस ईयर की प्रॉब्लम्स है सभी का वीडियो सॉल्यूशंस। और डियर स्टूडेंट, JEE Main और jee advanced की प्रॉब्लम्स को आपको यूट्यूब पे जाके सर्च करना है, तो कैसे सर्च करोगे? आपको किसी भी चैप्टर का प्रॉब्लम सर्च करना है, मान लो आपको PARABOLA का प्रॉब्लम आपको सर्च करना है तो आप PARABOLA लिखोगे, चैप्टर का नाम आप लिखिए, ठीक है। JEE Main का प्रॉब्लम है तो आप JEE Main लिखो, jee advanced का प्रॉब्लम है तो आप jee advanced लिखिए, और किस ईयर में आया हुआ प्रॉब्लम आप उसको कंप्लीटली लिखिए। जैसे ये प्रॉब्लम आया हुआ है JEE Main 2019 9 जनवरी और शिफ्ट 1, तो ठीक है, इसको कंप्लीट आप ऐसे यहाँ पर लिख दीजिए और लास्ट में आप लिखिए बाई RS sir. अच्छा, आपको ये लिखना काफी कंपलसरी है, जब आप ये लिखोगे तभी आप प्रॉब्लम को प्रॉपरली सर्च कर पाओगे। Okay students, now well video continue करते हैं। इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर PARABOLA का प्रॉब्लम, और ये जो प्रॉब्लम आप देख रहे हो JEE Main 2019 में 9 जनवरी को शिफ्ट 1 में आया हुआ प्रॉब्लम है, ठीक है स्टूडेंट। और प्रॉब्लम है क्या? Equation of common tangent to the circle x square plus y square minus six x that equal to zero. मतलब हमें क्या निकालना है? इक्वेशन ऑफ कॉमन टेंजेंट निकालना है to this circle and the parabola y square is equal to four x. मतलब इस कर्व और इस कर्व पर मुझे क्या चाहिए? Equation of common tangent find out करना है, ठीक है स्टूडेंट। तो नाउ कैसे सॉल्व करेंगे इस प्रॉब्लम को, तो समझिए, सॉल्व करते हैं ना सॉल्यूशन। अब देखो, इक्वेशन ऑफ कॉमन टेंजेंट निकालना है, तो कॉमन टेंजेंट निकालने के हमारे पास कई सारे तरीके हो जाते हैं, जिसमें से मैं आपको एक तरीका सिखाता हूं यहाँ पर कि क्या दे रखा है हमारे पास, y square is equal to four x एक कर्व दे रखा है, ठीक है। और सेकंड कर्व हमारे पास क्या दे रखा है, सेकंड कर्व है x square plus y square minus six x is equal to zero. Second हमारे पास ये कर्व दे रखा है। तो अब देखो हम एक काम ये करते हैं कि इस कर्व पे एक टेंजेंट अपनी साइड से अज्यूम कर लेते हैं, तो ठीक है। तो आपने लिखा टेंजेंट ऑफ स्लोप एम, ठीक है। तो स्लोप एम का हम एक टेंजेंट लिखते हैं इस PARABOLA पर, ठीक है। तो अपनी साइड से लिख सकते हैं, क्या आता है, y is equal to m x plus a by m आता है ना। तो यहाँ से ए का जब वैल्यू आप निकालोगे कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा, अपॉन में कितना आ गया, एम आ गया, ठीक है स्टूडेंट। अच्छा देखो ये वाली जो लाइन हमने लिखा हुआ है, ये लाइन तो क्या है, टेंजेंट है किसका, स्लोप एम का, और इस PARABOLA पर है, ठीक है। अब उसने बोला है कि हमें कॉमन टेंजेंट निकालनी है, मतलब ये लाइन इसको भी टच करना चाहिए। तो आप बोल सकते हो कि सिंस ये जो लाइन है, या फिर आप कह सकते हो फॉर कॉमन टेंजेंट, ठीक है। तो फॉर कॉमन टेंजेंट क्या होना चाहिए, for common tangent, for common tangent ये लाइन इसको टच करेगा, है ना। तो वन टचेस, मान लेते हैं कि ए मान लेते हैं कि ए टचेस सर्कल, ठीक है, ये सर्कल को भी टच कर रहा है। अब मान लो ये सर्कल को टच कर रहा है तो आपको मालूम है कोई भी एक लाइन अगर सर्कल को टच करता है तो क्या कंडीशन आता है, ठीक, कंडीशन ये आएगा P is equal to R, मतलब सेंटर से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है लाइन का आपने जो निकाला है वो कैसा आना चाहिए, रेडियस के इक्वल आना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट, अब देखो इस सर्कल का हम सेंटर के बारे में अगर बात करें तो सेंटर तो अगर आप जब निकालोगे तो सेंटर कितना आ जाएगा, यहाँ से सेंटर आ जाएगा थ्री कॉमा जीरो, और रेडियस की अगर हम बात करें तो रेडियस कितना हो जाएगा, under root of G square आपने लिखा तो यहाँ तो नाइन आ गया, प्लस एफ स्क्वायर लिखेंगे जीरो, माइनस सी लिखोगे तो भी कितना आ जाएगा जीरो, फाइनली कितना आ गया थ्री आ गया। ठीक है, तो सेंटर इतना आ गया और रेडियस थ्री आ गया। अब आपने क्या किया, अब इस लाइन को आप देख रहे ध्यान से तो इसमें क्या एक ही अननोन था, एम अननोन है। एक अननोन को निकालने के लिए कंडीशन यहाँ पे दे रखी थी कि ये इसको टच कर रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं पी इक्वल टू आर वाली कंडीशन अप्लाई करते हैं। तो इस लाइन का हमने क्या किया, सेंटर से डिस्टेंस निकाला। ठीक है, तो लाइन को मैंने क्या किया प्रॉपर वे में और लिख देते हैं हम, इसका एलसीएम ले लिया मैंने, तो एम स्क्वायर एक्स यहाँ पर आया माइनस ऑफ एम बाई यहाँ से आ जाएगा प्लस वन इक्वल टू कितना आ गया, जीरो आ गया। ठीक है ना, P is equal to R वाले कंसेप्ट को अप्लाई करते हैं। तो जब P is equal to R तो अपने के थ्री कॉमा जीरो से आपने डिस्टेंस निकाला तो थ्री यहाँ जब पुट कराओगे तो ये बन जाएगा three m square minus of zero यहाँ पर आ जाएगा प्लस वन अपॉन में कितना आ रहा है under root of a square plus b square, तो ये तो हो जाएगा एम पावर फोर प्लस कितना आ जाएगा एम स्क्वायर आ जाएगा। दैट इक्वल टू कितना है, ये तो आ गया इसका मॉड आपने ले लिया, और दैट इक्वल टू कितना आ जाएगा रेडियस के इक्वल आएगा, और रेडियस कितना दे रखा है थ्री गिवन है। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक आसान बात है ना। ना अब इसको आगे समझो, आगे क्या लिखा हुआ है, इसको आप लिख सकते हो three m square plus one तो आपने यहाँ लिखा, इसका मॉड लगा दिया। ठीक है, और यहाँ पे कितना आ रहा है थ्री अंडर रूट में आ जाएगा एम पावर फोर और प्लस में एम स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, तो एम में हमारे पास क्या आ गया, इक्वेशन आ गया। अब क्या प्रॉब्लम को आप चाहो तो एम के लिए सॉल्व कर लेंगे, जैसे हम एम की वैल्यू निकालेंगे, एम की वैल्यू को यहाँ पुट कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, कॉमन टेंजेंट का इक्वेशन आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, ना उसको सिंप्लीफाई करते हैं तो आगे आपने क्या किया, स्क्वायरिंग करते हैं। स्क्वायरिंग जब आप कराओगे तो यहाँ तो कितना बन जाएगा नाइन एम एम पावर फोर, ठीक है, इससे यहाँ से आ जाएगा टू ए बी आएगा तो सिक्स एम स्क्वायर प्लस का वन, एंड यहाँ से जब आप स्क्वायरिंग कराओगे तो हो जाएगा नाइन एम पावर फोर आ जाएगा, प्लस यहाँ कितना आ जाएगा नाइन एम स्क्वायर आ जाएगा, तो नाइन एम पावर फोर तो यहाँ से कैंसिल हो गया। ठीक है, यहाँ कितना है सिक्स एम स्क्वायर यहाँ से आ रहा है और नाइन एम स्क्वायर इधर आ रहा है, तो इसको आप इस साइड ले जाओ तो ये तो बन जाएगा three m square is equal to one, और यहाँ से जब आप एम का वैल्यू निकालोगे तो कितना आ जाएगा plus minus one upon root three आ जाएगा। ठीक है, तो एम का वैल्यू आपने जब यहाँ पुट कर दोगे तो आपको इक्वेशन आ जाएगा, इक्वेशन ऑफ कॉमन टेंजेंट आपको लिखना है तो कॉमन टेंजेंट का इक्वेशन आएगा तो y is equal to या फिर m की वैल्यू उसको आपने यहाँ पुट कर दिया ना, कहीं भी आप पुट कर दो कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लो कि हमने यहीं पुट कर देते हैं, यहाँ फर्स्ट वाले से है ना, यहाँ से जाते हैं ना, y is equal to m का वैल्यू कितना आ रहा है plus minus one upon root three आपने यहाँ लिखा इंटू एक्स प्लस कितना है, m का वैल्यू आपने वन अपॉन रूट थ्री यहाँ जब पुट कराएंगे तो प्लस माइनस तो है ही, और यहाँ बन जाएगा ये रूट थ्री, ठीक है। और इसको जब आप सिंप्लीफाई कराओगे तो सिंप्लीफाई करने पे ये कितना बन रहा है, इसको जब हमने इधर मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये बन जाएगा root three y is equal to कितना आ जाएगा plus minus of x plus minus of three, मतलब या तो प्लस प्लस साइन होगा या फिर माइनस माइनस साइन रहेगा ना, ठीक है। तो root three y is equal to कितना आ रहा है, एक्स प्लस थ्री आ रहा है, तो root three y is equal to x plus three कौन सा ऑप्शन बैठेगा, हाँ option C is correct option. Clear students, I hope आपको ये प्रॉब्लम अच्छे से क्लियर है। Okay, thank you.